S.D.burman साहब और शंकर जयकिशन साहब ने एक ऐसे गीत को कॉपी किया, या यूं कह लीजिए कि ये दोनों महान संगीतकार इंस्पायर हुए थे एक ऐसे पश्चिमी संगीत के एक गीत से या उसके संगीत से। तो आइए आज आपको बताते हैं कि वो कौन से गाने हैं जो आपने खूब देखे हैं बॉलीवुड में, जबरदस्त तरीके से फेमस भी हुए हैं, उन्हीं गीतों के बारे में आज बताते हैं दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर दीजिए। बॉलीवुड में या हिंदी सिनेमा में पश्चिमी संगीत या और दूसरे विदेशी गानों की कॉपी करना या उनसे इंस्पायर होना ये कोई नई बात नहीं है। पहले भी 70-80 साल पहले भी ये काम हुआ है और अब भी होता आ रहा है। पहले सोशल मीडिया नहीं था, पता नहीं चलता था, लेकिन अब सोशल मीडिया बहुत ज्यादा सक्रिय है और लोगों को पता चल जाता है। ऐसे ही कुछ गीत है, एक गीत है, उसी के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। वैसे 50 के दशक में ही बॉलीवुड कुछ लोकप्रिय गाने पश्चिमी संगीत से प्रेरित हुए थे। वह अपनी आपने कोई जानी पहचानी धुन सुनी हो, आपको लगता है कि गाना शुरू होने से पहले ही पता चल जाता था कि ये कौन सा गाना है और इस कौन सी फिल्म का है, और साथ में गुनगुनाना भी शुरू कर देते थे। लेकिन बाद में आपको एहसास हुआ कि ये बिल्कुल अलग है और आपकी उम्मीद के मुताबिक भाषा में भी नहीं है। ऐसा इसीलिए क्योंकि बॉलीवुड के कुछ सबसे लोकप्रिय गाने पश्चिमी संगीत से प्रेरित हैं। इनमें से कुछ गाने या तो सीधे तौर पर या मूल गाने से लिए गए हैं या फिर मूल गाने की एक शानदार पुनर्व्याख्या है। हालांकि इसमें इससे पहले कि आप निराश हों, यह माना जाता है कि शेक्सपियर के नाटक भी पहले दूसरे नाटककारों द्वारा लिखे गए थे। जी हाँ दोस्तों, तो आज आपको बताते हैं कि वो कौन-कौन से गाने हैं दोस्तों। टैक्सी ड्राइवर एक फिल्म आई थी सन 1954 में, चेतन आनंद साहब ने डायरेक्ट की थी। देवानंद उसमें हीरो थे, प्रोड्यूस भी उन्होंने किया था देवानंद साहब ने। कल्पना कार्तिक उसमें थी, जॉनी वॉकर साहब उसमें थे। गाने का एक गाना था उसमें किशोर कुमार साहब का, चाहे कोई खुश हो जाओ। जी हाँ दोस्तों, इस गाने की जो धुन है वो आपको बताएंगे। लेकिन ये गाना जो ये फिल्म थी 1954 में टैक्सी ड्राइवर फिल्म आई थी। उसके बाद एक और 1956 में एक फिल्म आई थी दोस्तों, चोरी चोरी। जी हाँ, राज कपूर साहब और नरगिस की शानदार फिल्म थी, बड़ी फेमस हुई थी, जबरदस्त गीत रहे उसके।
अनंत ठाकुर उसके डायरेक्टर थे और संगीत दिया था शंकर जयकिशन साहब ने। उसका गाना था आजा सनम मधुर चांदनी में हम। जी हाँ दोस्तों, मन्ना डे साहब और लता जी की आवाज में जबरदस्त ये गीत था। तो अब आपको बताते हैं कि ये गीत, दोनों गीत कहां से इंस्पायर हुए थे। दोस्तों, इटली का एक फोक म्यूजिक है, फोक सॉन्ग्स हैं वहां के, ये वहां से Inspired होकर या कॉपी करके इन महान संगीतकारों ने वहां से लिए हैं दोस्तों। टारेंटेला नेपोलेटाना एक गीत है जिसे लुइगी रिक्की का एक टारेंटेला गीत है दोस्तों। ये नेपल्स से जुड़ा हुआ है। ये लोकप्रिय जो गाना है ये अमेरिकन सिंगर्स ने ये दोस्तों गाया था उस समय। ये सन 1950 का एक एल्बम है, लक्की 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 मी, ये उसी का ही एक फेमस गीत है जिसे बडी आर्नल्ड और मिल्टन बर्ले ने लिखा था और एवलिन नाइट और रे चाइल्ड्स बैंड ने इसको उस जमाने में गाया था। क्योंकि ये इटली का एक फोक गीत है तो और भी बहुत सारे लोगों ने इसको गाया है। और क्योंकि संगीत जो है फोक संगीत होता है, वो किसी की कोई प्रॉपर्टी नहीं होता, या उसके ऊपर यूं कह लीजिए उसके ऊपर कोई कॉपीराइट नहीं होता। इसीलिए बहुत से कलाकारों ने इसको गाया है, उस इटली में भी बहुत से लोगों ने इसको गाया है। तो ये जो गीत है इसको भी हम, इसका जो संगीत है आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं हम लोग, और आप इन दोनों गीतों को, सभी तीनों गीतों को बेसिकली आप एंजॉय कीजिए दोस्तों। तो ये तो था एक कॉपी किया हुआ या यूं कह लीजिए कि Inspired हुआ हुआ संगीत का हिंदी सिनेमा में जो गीत बने थे उसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो। यदि वीडियो अच्छा लगे दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना मत भूलिए। धन्यवाद।